नमस्तार प्रधान मंत्री जी एशयनेट सुवर्ना न्यूज, एशयनेट न्यूज, कनड़ा प्रभा और एशयनेट न्यूज.com से बात करने के लिए 2014 और 2019 में बहुत डिसाइसिफ विक्टरी मिली आपको फिर से आप वही बात कर रहे हैं कि डिसाइसिफ विक्टरी इस बार बहुत जरूरी है और आप उसमें इंडिया की ग्रोथ स्टोरी की बात करते हैं ग्रोथ स्टोरी और डिसाइसिफ विक्टरी का क्या मेल है देखिए पहली बात है कि लोगतंत्र में मैं तो चाहूँगा हर एक राजनीतिक दल में यह एस्पिरेशन होना चाहिए कि भई हम चुनाव लड़े लोगों का विस्वास दीते और सत्ता में आकर के हमारे जो उसूल हैं हमारे जरूल से जो भी अपने सपने हैं उसको लागो करने का प्रयास करें तो किसी भी राजनीतिक दल में आकर यह महतों का अक्षा ही नहीं है तो तो फिर लोगतंत्र के लिए ही ठीक नहीं है तो लोगतंत्र की आवशक्ता है कि सभी राजनितिक दल जो भी है इनके मन में भाव रहना चाहिए कि वे कभी ने कभी सत्ता में आकर के अपने विचारों के अधारप्रद इसकी सेवा करेगी ये लोक्तनत्र के आवशकता होती है जहां तक बीजेपी का सवाल है तेकि दोजार चौधा में जब हम आए थे तब एक पांच छे दसक का कॉंग्रेस को राज करने का उसर मिला और शाहिद उनको कोई विपक्ष जैसा कुछ था ही नहीं इतना बीडिया मी लही था और नहीं तनी मीडिया में वाइबरंसी थी यानि एक प्रकार से उनके लिए ऐसा खुला मैधान था और देश भी उनके साथ था क्योंकि आज़ादी के अंदोलन के बाद जो भाव थे वो जो चाहते वो देश कर लेता लेकिन वो मौका घवा दिया और दीरे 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 डिटूरेशन पढ़ाया अब उस परिस्थिति बे 2013 में जबकि मेरे पर एक आरोप था इस आदमी को हिंदुस्तान का क्या पता है इस आदमी को दुनिया का क्या पता है ये सारे नकारतमत मुद्बे होने के बाउजुद्भी लोगों ने हमें सेवा करने का उफसर दिया और मैं कह सकता हूँ कि 2014 वो उमीद का कालखंड था लोगों के दिल में भी उमीद थी और मेरे मन में भी उमीद थी कि हम उनकी उमीदों को पूरा करे और पांप साल में सरकार चलाना मतलब मैं शाचन नहीं करता हूँ मैं सेवा करता हूँ सरकार चलाने का मतलब मैं पड़ बैठ करके मोज करने के पक्षमने हूँ मैं एक सामान नागरिक से भी ज़्यादा मेहनत करने का प्रयास करता हूँ लोगों के लिए लोगों ने बड़े नेकट से हमारी सरकार के कामों को देखा 2014 में उमीद का मातावर था 2019 मैं ये प्रकार से विश्वास में पलट गया जन सामान का इतना विश्वास उसने मेरे भीतर एक नया आपनों विश्वास भर दिया मुझे लगा कि हम सही दिशा में हैं हम सब के लिए जो काम करने का सब का साथ, सब का विश्वास, सब का प्रयास का मत्र लेके चले उसको जमीन पर हम उतार पाए हैं और उसका परणाम ही आया कि 2019 का कालखन एक विश्वास का कालखन रहा और आज जब मैं 2024 में देश वास्यों के पास गया हूँ तो मेरा 13-14 साल का एक राज्चे के मुख्यमंतरी नाते अनुफो 10 साल का प्रधान मंतरी के नाते अनुफो और इसमें किये हुए कामों के आधार पर मैं कह सकता हूँ कि मैं इस बार गारंटी लेके गया हूँ याने कभी उमीद फिर विश्वास और अब गारंटी और जब गारंटी होती है न तो बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है और मुझे ही लगता है कि आज दुनिया में जो भारत का के परति भरोसा बना है आखिर विश्व ने हिंदुस्तान ने तीस थाल तक अस्थीर सरकारों को देखा है अस्थीर सरकारों ने देश का बहुत दुक्षान किया है विश्व में भी भारत का पूरी तरह देखने का नजरिया भहती एक प्रकार से पोई वैल्य नहीं था लेकिन स्थीर सरकार क्या कर सकती हैं वो देश के मद्दाताओं ने देखा है और इसलिए मुझे लगता है कि 2024 ये चुनाव मोदी नहीं लड़ रहा है बीजेपी नहीं लड़ रही है देश की जनता का इलीशेट्य है देश की जनता दस साल के अनुभव के अधारप नेने कर चुकी है और इसलिए ये चुनाव का उस अर्थ में अत्यत महत्व है तो अब जगा जगा जा रहे हैं मुदी जी पेशा कर रहा हैं आपको रहों की रैक्शन के ओपर शार्वाध्यन जीवन में लंबे समय से काम करता हूं मैं संगठ्ण का कार करता रहा हूं तो मैं माहूल को समझ पाता हूं मैं कोई जोती से नहीं हूँ लेकर उस वाइबरेशन को समझ पाता हूँ और उसके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि मैं जहां जहां गया हूँ और मैं कोई चुनाओ के समय दोरा कने वाला इंसान नहीं हूँ मैं हप्ते मैं कर दोर्मल यहार फ्राइड़ेशं और संडे कहीं नहीं जाता हूँ सरकार के काम काच करता हूँ वो भी मैं जन्ता के बीच में करता हूँ और उशके कान मुझे बदलता हुआ माहोल उसका मुझे अंदा जाता है और इसने मैं देख रहा हूँ कि यह जो एक तरफा वातावर दिख रहा है, वो चुनाव डिकलेर होने के बाद पादा नहीं हुआ है, यह पिछले दस साल में निरंतर बढ़ता गया है, और लोगों का अप्रत्यासित समर्थन, दूसरी तरफ, मुझे पताईए, पताईए, यह जो आप अगर मत्दाता है, तो आप मत्दाता के नाते बोट करने जाएंगे, तो क्या सोचेंगे? पहले तो आप सोचेंगे कि देश किसको दे रहा हूँ है, किसके हाथ सुपरत्तर रहा हूँ है, तो आप जो भी लोग दिखते हैं, पिर आप तक एने इनको द करते हैं, तो आप जो बात बताते हैं, और जो करते हैं, उन सब क्या अधार पर एक मन बनता है, दूसरा, उनके हमारे साथी कौन है, हमारी सोच क्या है, हमारे एजेंडा क्या है, दूसरे स्टेज पर वो देखता है, औरों के कावना में कैसे रहें, अलों कैसा रहा है, वो इस बार के चुनाव का एक सथ भागय है कि 2014 में मतदाताओं को कंपरिजन के लिए अफसर बहुत कम था एक गुस्सा था मोदी को लाओ अब उनके पास कंपरिजन अच्छा वे बुर ऐसा करते थे मोदी ऐसा करता है वो यह गलती करते थे मोदी यह गलती नहीं करता है वो यह बुरा ही करते थे मोदी नहीं करता है और इसलिए अब कंपरिजन के बाद वो नतीज्य पर परपरश रहे है और इसलिए मैं उनके आखों में प्रेम तो देखता हूँ आकरशन भी देखता हूँ, लेकिन साथ-साथ उनकी आखों में जिम्मभारी में देखता हूँ, वो जिम्मभारी कहते हैं कि ये चुनाव हम जिताएंगे, बोदी जी आप चांत रहें, आप चिंता मत कीजिए, ये मेसेजिएंग उमीद दिखाई देरा है लोगों में, 2014 से ही है, टोटली एंटी करप्ट, कभी किसी ने कुछ लांशन लगाया, कभी कुछ लगता नहीं है, बिलीफ है कि आप बिल्कुल टोटली नॉन करप्ट गर्वर्मेंट रन करते हैं, उसके बाद भी अभी जैसे एडी के अरेस्ट्स वगेरा हुए हैं, कई लोग इसमें क क्या कहना चाहेंगे, मैं आपका बहुता भारी हूँ कि अपने इस चीज को अभजर किया क्योंकि मैं तेरा साल तक एक राज्य में भारी भारी बहुमत के साल सरकार चला ता तो अच्छा आर्थी गुरुप से अच्छा राज्य उसमें मैं सेवा करने कमी जावसर मिला और तो लोग मेरे जीवन को भी देखते हैं तो मेरे साथ वाले वो भी मेरा जीवन देखते हैं वो मेरे उसुलों को देखते हैं और बाइन लाज हमारा तेहत वाब लीटर का अगर एक है कि इन चीजों मैं मेरे वैल्यूज हैं तो फिर कोई सरक्रत के बाहर पैर नहीं रखता ह दूसरा, मैं प्रारम से मेरा एक आगरा रखा है, कि मेरी गवर्मेंट पॉलिसी दिवन होनी चाहिए, आड़ो की जब नहीं होना चाहिए, ब्लैक एन वाईट में पॉलिसी रखो, पॉलिसी में गल्ती हो चकती है, लोगों का अलोचना करने का हाग है, लेकिन जब पॉलिसी ह होती है, ब्लाक एंड वाइट में होती है, तो किसी भी अफसर को इप्स और बड्स का उसर नहीं मिलता है, डिस्क्रिमिनेशन का उसर नहीं मिलता है, उसको यह मानना पड़ता है, यह तो बाएं जाएं या दाएं जाएं, और इसके कारण जो नागिरी है उसको भी लगता है यह मेरे हका है मुझे मिलेगा यह मेरे हका है यह नहीं मिलेगा तो उसे विश्वास भी बढ़ता है दूसरा आपने देखावा का हमने कुछ कदम भी उठाए पहले रिकूर्ट में गये हैं क्लास थ्री का फोर के लिए साब इंटर्वी होत है तो मैंने कहा है नो इंटर्व लोग अपना जो भी बायो डेटा है इसके अधर पर अपलाए करें और कॉंपूटर तहे करेगा कि कौन योग्य लोग है पहले दोस्तों आएंगे कॉंपूटर से उनको और दे दो हो सकता है दो चार लोग अमारी अपिक्सा से भी का जाए करेंगे लेकिन कम से कम उसको यह तो लगेगा कि मुझे तो ट्रांसफरेंसी मुका मिला है मैं अपनी ख्शंता बढ़ा हूं मैं अपना काम करूँ और आज उसके करान लोग लेवल पर ऐसी कोई चीज अब जैसे इंकम टेक एसस्मेंट सबसे ज़्यादा सिकाहते रहती थी करूशन का अवसर तो नहीं होता है हमने फेस्लेस कर दिया टेकलोलोजी कर दे आज मुंबई की फाइल गोहाटी में देखी जाती होगी या चेने में देखी जाती होगी या कोची में किसको मालूम भी नहीं है और इसलिए वो मेरिट के आधर पर चीज़े देखता है तो ल जम पॉर्टल है आप जम पॉर्टल पर आईए सरकार को जो भी खरीदी करनी है जम पॉर्टल पर जाए और स्पीर भी होती है तो मैं समझता हूँ कि यह हमारा जो ओनलाइन मेकरिजम है एक मल्टी फरसेटर हमारी अक्टिविटी है उन सारी चीजों का परणाम है अब जैस अब हम डारेक्ट मेनेफे ट्रांसफर कर रहे हैं, एक रुपय भेचते हैं, सो पैसा पहुंचता है, तो सामान्य मानमी को भी लगता है, मेरे हका मुझे मिलेगा, तो उसके करण, अब मुझे पता है, यह कोराना के इतने बड़े संकट में भी, देश पुरी तरह सरकार के संकट बना आया है, लेकिन यह भी हमारी तार हम महनत करते हैं, तो इडी और सीवे की मिस्यूज के बारे में कुछ सावाले हैं उठ रहे हैं, मैं हरान हो थी, कि कोई भी, अगर माली जे रेल्वे है, रेल्वे में टिकट चेकर का एक पोस्ट है, आपको यह कहें, कि यह क्यो चेक करता है टिकट, क्या हम बेइमान है क्या, टिकट चेकर का दाहित्व है, कि टिकट चेक करना चाहिए उसने, वैसे अपने एडी बनाया क्यों, सीवे बनाया क्यों, उनका दाहित्व है, सरकार ने अपने राजनेतिक स्वार्थ के लिए उनको रोकना नहीं चाहिए, उन उसको भी करने देना चाहिए, दूसरी बात है, आखिर एडी ने काम क्या किया है? एडी ने करप्षन के खिलाप मामले किया, अब हर प्रकार के होते हैं, शरकारी बाबुओं के होते हैं, ड्रग्स माफियां के होते हैं, इसमें सिर्फ तीन परसंट वो लोग हैं, जिनका से जुड़े होगे लोग, तीन परसंट, 97 परसंट वो लोग हैं जो बेहिमानी में कहीं कहीं धरे गए, कई अपसर गर गए हैं, कई अपसर जलों में पड़े हैं, इसकी कोई चर्चा ही नहीं करता है, कि अगर देश में करप्शन के खिलाप काम करने के लिए समस्ता को जन्म दिया, आपने वो तो पुराने सरकारों दिया है, हमने नहीं बनाई है, विए अगर काम न करें तो सवाल पूछना चाहिए, काम करें इसलिए सवाल पूछा जाए, ये लोजिक बढ़ता नहीं, अच्छा, 3% सिर्फ हैं जिनको अभी तक AD पहुंची है, 97% दूसरा है, दू दे दी गया, और ऐसा ही उसने ब्रिज बना दिया, और कुछ साल में वो ब्रज गीर गया, मुझे बताए कितना भहें का नुक्षान होगा, उसी प्रकार से एक सामान नागरिक, बड़ी महनत करके उसने अपनी एक्जम पास की, लेकिन चूग की प्रस्टाजान नहीं कर पा है, दूसरा, इडी ने, 2014 से पहले, पीमले, जिसके अंतर के इडी अपरेट करती है, 1,800 से कम, उन्हों ने केसिज किये थे, अब देखिए, जबकि उनको काम करना था, जबकि उस समय तो सरकार पर बहुत आरोप लग रहे हैं, प्रस्टाजार के, 1,800 किया, 2014 के बाद हमने, 10 साल में, हमारे समकारखार में, इडी ने, 5,000 से ज़्यादा केसिस किये हैं, यह उसकी एफिशेंसी है, उसकी एक्टिविटी दिखाता है, 2014 से पहले, only 84 सर्चिज कंड़क की गई थी, only 84, इतना बड़ा डिपांटमेंस होय पड़ा था, 2014 के बाद, 7,000 सर्चिज हुई हैं, 84 इस टो 7,000, 2014 के पहले, यह ने उनके 10 साल में, करीफ 5,000 करोड रुपीज की प्रोपर्टी एटेज की गई थी, 2014 के बाद, 7,000,000 करोड रुपीज की प्रोपर्टी एटेज की गई है, यह देश की संपत्ती है जी, अम मुझे बताईए, इडी का ट्रेक रोकॉड क्या बताता है, इडी का ट्रेक रोकॉड बताता है, अगर हम देश में करवसान हटाना चाहते हैं, तो आपको जो संस्था जिस काम के लिए बनी है, उसको आपने काम करने देना चाहिए, पॉलिटीशन ओने ऐसी संस्तावों को अंदर अपने टांग नियरानी चाहिए, और इसलिए भले मेरे मेरे प्रदानमंत्री हूँ, लेकि मेरा कोई हक नहीं बनता है, कि मैं लिडी के काम के अंदर रुकावट ढालू. हमारे देश में एक नेरेटिव बना दिया गया, बहुत समय से, कि भाजपा याने अपरकास के पार्टी, रियालिटी यह है कि भाजपा में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा OBC, यह सारे हमारे सबसे ज़्यादा मेरे मिनिस्ट्री में OBC हैं, फिर बना दिया कि भारत अरबन पार्टी है, आज मेरी पार्टी का पुरा करेक्टर ऐसा है कि जिसमें ग्रामिन लोग सबसे जादा है फिर भाजवा का एक करेक्टर बना दिया कि यह तो बहुत ही पुरान पंथी पार्टी है नया सोची नहीं सकती है आज डिजिटल मुमेट का नेत्व तो पुरा कर दुनिया पे कोई करता है तो बीजेपी रूल भारती जर्था पार्टी की सरकार कर रही है। तो यह जो भ्रह्म पहलाए हुए है वो गलत है। दूसरा, आप तेलंगाना देखिये। तेलंगाना में हमारा जो वोट शेर था। आज हमारा वोट शेर डबल हो चुका है। 2019 में पार्लेमेंट के जो इलेक्शन हुए यह लोगों को जानकारी दीजी आप। 2019 में पार्लेमेंट इलेक्शन में साउथ में सिंगल लार्जस पार्टी बीजेपी है। सबसे जादा सांसथ बीजेपी के है। 2024 भी होगी और मैं मानता हूँ यह पहले की तुल नाम है। बाट शेर तो बहुत बढ़ेगा, सीटे भी बहुत बढ़ेगी, यह मैं मानता हूँ। दूसरा, साउथ में जो सरकारे हैं, उनकी पहचान क्या बज़ गई है। चाहे कॉंग्रेस हो, चाहे LDF हो, चाहे DMK हो, सब ज़गा पहचान है। आज हम पुडीचेरी में सरकार में हैं, पुडीचेरी साउथ में पता होना चीए, हम सरकार में हैं। और अंडमान निकोबर हमारा साउथ में जीत करके आता है, जहां पर सबसे जादा हमारे साउथ इंडियन भाई भी रहते हैं और बंगाली भाई भी रहते हैं। और इसलिए यह जो सिंप्लिफिकेशन हो रहा है, अब इनकी सरकारों का तरिया क्या है, पूरी तरह यह फैमिली रन सरकारे हैं, प्रष्ठाचार, आकंट प्रष्ठाचार है जी। अब आप देखें, वहाँ हाल क्या है साउथ में, कॉंग्रेस की उराज, उत्तर से भाग करके, दक्षिन में आसरे लिया उनोंने, वाहिनार में निकल गए, इस बार उनकी हलत यह है, कि वो इंतजार कर रहे हैं कि जैसे ही 26 तारी को वाहिनार का पोलिंग हो जाएगा, वे क इसी और सिट की गोशना उनके लिए होगी, वो दुसरी सिट की तलास में है, यह पक्का लिखके रखिये मेरे शब्द, और मैने एक बार गोशना के दी पार्लामेंट में, कि उनके बड़े-बड़े नेता, अब लोकसभा लडने वाले नहीं हैं, वो राजसभा में जाएं जी, और इसलिए मैं इस बार पूरी तरह अस्वस्त हूँ, कि और मैं जब यह राममंदीर को लेकर के, मेरा अनुस्ठान चल रहा था, और जब मैं साउथ में अनुस्ठान के समय गया, तो मैं देखां कि वहाँ पर, जो लोगों का प्यार में देख रहा था, लोगों का वि अनुस्ठान चल रहा था, और मैं पक्का मानता हूँ, कि जो मीत है, वो तूटेगा, बहुत जल्द भारतियी जनता पार्टी को सेवा करने का अवसर भी मिलेगा, और इस चुनाव में जादा से जादा हमारे प्रतिनीदी समसर्द में मेरे साथ काम करने के लिए आएंगे, वोट शेर तो बहुत ही जादा बढ़ेगा, करनाटक से आता हूँ मैं, करनाटक के बारे में ही सवाल, करनाटक के कॉंग्रेस सरकार इस पर निर्भर है कि उन्होंने 5-5 गारेंटी दिये हैं, 2000 रुपए महिलां को जाती है, ये सब गारेंटी स्कीम, फ्री बीज आप कैसे देखते हैं, मुदी जी. और इसमें खालिए, क्या इंडिया ग्रोट स्टोरी को सपोर्ट कर सकती है, ऐसी फ्री बीज, कैन इंडिया और फोर्ड सच फ्री बीज? और इस बार लोगसवाचुनाओं में, एक लाक रुपए हर महिला को, पंपचीस गारेंटी की बात करना है, इसा है कि उनकी क्या मजबूरी है, मुझो जाने, निराशा की गर्थ में डुबे हुए राजिदितिक दल, हाथ पर मारने का प्रयास कर रहे हैं, मैं बेरी बात मताता हूँ, लिके मिजे लंबात बताता हूँ, प्रदान मत्री के नाते काम करने का आउसर मिला है, और दस साल से मुझे प्रदान मत्री की रुप में लोगोंने काम करने का मुखा दिया है, मेरा पास इतना लंबा अनुभाव है, और मेरा अनुभाव है कि हमने कभी भी हमारे देश के नागरीकों के सामर्थ को कम नहीं आ कर देश में एक करोड से ज्यादा लोग आये जिन्हों ने गैस की सबसीडी छोड़ दी ज्यानि मेरे देश के लोग किसी समय में साइब का खाना छोड़ा था आज भी मेरा देश मेरे देश के नागरी हमसे जादा देश को प्यार करते हैं हमसे जादा देश के लिए कर रहे होते हार है जी हम कम से कम उनको कम ना के अब देखिए कोवीड के समय मैंने पार्लामेंट पर रिक्वेश की सांसदों को कि आपकी सेलरी छोड़ दीजी मेरे देश के सांसदों को कभी कभी लोग कान पकरते हैं कि तुम अपना तंखा बढ़ मेरे देश के सांसदों ने अपनी सेलरी छोड़ दी थी यह सारी चीजी है जो प्रेणा देती है गरीब के हैंड होल्डिंग होनी चाहिए इस देश के नागरी के हैंड होल्डिंग चाहिए और हमारा मोडल है देश के हर नागरी को एंपावर करना है गरीबों को विसेस सिस्टेमेटिक जंतापर का बोज कम करने सरकार का दाइत्वा है यह कोई उपकार नहीं है हमारा का दाइत्वा है तो इसके तरीके क्या जैसे हमने जन अवसेदी केंद्र खुले हैं करीग 12000 जन अवसेदी केंद्र खुलने हैं और मैं 25,000 तक लिए जाना चाहता हूं जन अव परिवार में बुजूर्ग है और आपके परिवार के बुजूर्ग को अगर महीने का 2000-3000 की दवाई लगती है तो मर्दमवर के परिवार पर बहुत बड़ा बजेट पर एक आज 80% डिसकाउंट हो गया तो उसको भी लगता है महाबब की सेवा कूं का अब देके बिजली ब करने के लिए मैंने लेडी बल्ब योजना लाई जो एलेडी बल्ब कॉंग्रेस के जमान में 400 बे मिलता तो मेरे जमान में 40 प्यां गया एलेडी बल्ब के कारण उसका 20% 30% बिजली का बिल कम हो गया और अभी अभी मैं प्रेम्सवूर्ग अगर योजना लेक्या आया हूं आप solar panel लगाईए जीएयरो बिली बदो इतना है अगे का कालखेन धी एलेक्रिक वाहिकल का आने वाला है तो आप solar energy से अपने घर के वी का उप्यों करिए और आपके वहिकल को भी आप इलेक्रिक वेहिकल को चार्जिन कर सकते हैं उसी से इसका मतलब उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी जीरो बेलिड वाला हो सकता है अब यह एंपावर्मेंट भी है अर्ट सेम टाइम उसके सर पर आर्थिक जो बोज है वो कम करने का लगाता प्रयाद और इन सर्फ प्रजेक का प्रदाम क्या है पहले गरीब हटा के नारोफ को नाफ पात दसक तब सुने हैं पहली बात दे शुन रहा है कि पचीस करोद लोग गरीब ही से बाहर निकले है है यह एंपेवर्मेंट से होता है देश का सामयन्य नागरिब भग सामर्त भान है तो मेरा से सामन्य नागरिब बाश्यम पर ज्यादा भरोसा है करें के बोलते हैं वीडियो कॉन फरेंस थापका पांच हजार उपय पहले ऑशदी का खर्चाता थाब सोला सो पे कम हुआ है और मैं बचे वर पैसों से फलका पार हुआ पी बहुत हो इस वाट करते करते बाद हो गया थाप लगता है से बहुत सुकुन देता है ऐसे जो आए और मौर थे तर फिरल एसे यू भी है गार पिराट को बचाटे लगता पार्टा रहाजर थानल इस थापका आप लेव थाटियोव एदाब के जमाने से हम ब्राव थे भार्तियोच और श्यानियोचके जमाने से हम पूल बेश्काने थै़ बेश्यूम आज की माने राजनितिक फाइदा हो वहां करो काम, राजनितिक फाइदा नहो वहां, न करो काम, यह हमारे से जनाद नहीं है 1967 मैं जनसंग का सबसे बड़ राष्ट्रिय अदिवेशन केरल में हुआ था ता म मठलब हम, हमारे लिए केरे सक्ता पाने के लिए मादान है ऐसा नहीं है हमारे लिए केरल भी बैसे ही सेवा क्षेत रहे हैं और हम सेवा करते हैं और हम उतने ही लगन से पहले से कर रहे हैं हमारे सेक्ड़ों कारकरताओं को गोनियों से भून दिया गया है पोलिटिकल मर्डर किये गये हैं उसके बाउजित भी हम आज भी वहाँ सेवा, मा भारती की सेवा करने के भावसे कर रहे हैं और लेट की कैड़रक्तर अदानतों ने सजाएं फरमाई हैं हमारे लोगों की हत्याओं के खिलाब कई लोगों के जेल में हैं तो उसके बाउजित के हम हमारे लिए कच्छो या गोहाती कश्मीर हो या खन्याक वारी हमारे देश का हर कोना हमारा है और इतने बाई हैं दूसरी बात है आपने देखा होगा त्रिपुरा किसी जमाने में लेट तिन चार दसक तक उनका भूंसा जैसे भीजे पी आई को पता चला भी यह तो नूटते थे टिपुरा में बीजे पी इतना अच्छा काम करें लोगों के और बार बार बीजे की कब तिपुरा में लोग जीताना लगे हैं वैसा ही बंगा केरल के अंदर इतना बरस्टाचार की गंद भरी पड़ी है लेकिन की इको सिस्टेम ऐसी बनाई हुई है कि कोई चीज बाहर आने नहीं देते हैं और इसलिए इस चुनाव में जब गया है मैं कोपरेटिव को लेकर के इसलिए बोला हूँ कि यह सामान ने मानवी के साथ बहुत बड़ा क्राइम है यह इसको माप नहीं किया जा सकता गरी परिवार बैंक पर पैसा रखता है न तो उसको लगता है चलो ब्याज यहां जाधा मिलेगा तो उसको लगता है कि पैसा रखता हूँ तो बेटी बड़ी होगी तो शादी करवा लूगा और बड़ी मेहनत से वो कमा करके उसके पैसा रखता है फिशर्मैन के पैसे हैं किसान के पैसे हैं मददूर के पैसे हैं और करीब 300 कोपरेटी बैंक हैं जो पूरी तरह यह लेप्टिस्ट लोग चड़ाते हैं और करीब एक लाए करोड़ रुपया केरल केस गरीबों का सामानने मानवी का उसमें पड़ा हुआ है अब आप उसमें देखिए किनों ने क्या किया उसके संचानज करने वालों ने उनके पैसों की चींटा नहीं की बड़ी बड़ी प्रापर्टी खर दिती है अभी एक बैंक में हमने जो कारवाई की तो उसमें कर करोड रुपे हमने एटेच किया है और मैंने भी लिगल एडवाई में ले रहा हूं कि यह जो 90 करोड रुपी है जिनके पैसे बैंक में थे इनको वापिस कैसे मिले मैंने एडी से भी आगए कि हम देना शुरू करें और जो लूटे हैं उनकी प्रपरटी एटेच करें हमने अब तक 17,000 करोड रुपीस जो इस प्रकार से पकड़े थे वो सम्मंदिच जिसका था उसको वापिस कहा है 17,000 करोड रुपीस और इसलिए मैं टेरल में इन 300 बैंक का जो गफला इनो रखिया है और वो ख्रबो रुपया कि यह जो एक लाग करोड रुपया एच्छोटी आ मैं मानता उसको मैं घंबीरता से मेरे लिया है और मेरे लिये चुनाओ का मुद्दा नहीं है मैं सामान ने मानवी की जीवन का मुद्दा है जी There is a lot of discussion between this north-south divide and it's alleged that the central government is showing a stepmother attitude to the southern states like Karnataka and Kerala Kerala has also filed a case in the Supreme Court Karnataka में government आपके उपर आरोप लगाती है कि जितना tax हम देते हैं उसमें से बहुत कम हमें वापस मिल रहा है अगर ऐसे ही चलता रहा तो separate nation करने की पहली बात है कि हम सब माभारती के कल्याड के लिए हम सब का दाइत्व हैं चाहराज सरकार हो के हमर सरका हो 140 करोर देश वाज़ियों के हमारा जिम्मा है ववस्ता के लिए अलग-अलग लोगों को अलग-अलग काम मिले हैं लेकिन हम सब का लक्ष भारत सरकार का भी लक्ष यह होना चाहिए कि केरल के भी किसी गाओं के व्यक्ति के हो सुविधा के लिए जो योजरा बननी चाहिए उसको मिलना चाहिए काना टका के भी किसी व्यक्ति का लाब मिलना चाहिए तो मिलना चाहिए तो यह हमारी मुलुभूत सम्विधान का स्पिरीट यही है हमको अब मुझे बताईए हिमाले से नदिया निकल रही है और हिमाले की जो राज्य है वो कह दे कि पानी कहीं कोई माली के नहीं है तो मेरी माली की है कुछ देश चलेगा क्या कोईला की खदाने हमारी एक स्थान पर है और हम कह दे कि हम मुझे यहां से को एला बाहर नहीं जाएगा तो और राज्य अंदेरे में डूख जाएंगे एक नहीं जाएगे यह सोच ठीक नहीं है जी यह संपत्ती सब देश की है कोई हम उसमें से मालिक नहीं दूसरी बात है यह व्यवस्थाएं सम्मिधान में निर्धारित नियम से चलती है कोई सरकार आपकर कर और अपनी मर्जे से नहीं करती है दो जब 14th Finance Commission आया उसने एक ऐसा बड़ा जबर्दस निर्ड़े किया पहले 32% revolution था उन्होंने 42 कर दिया आप सब तरफ से मेरे दबावता साथ 42 करी नहीं सकते देश चल नहीं सकता है आप सरकार चला नहीं पाऊगे फेले हो जाऊगे और सरकार को हक है उस में से दस में से पांच चीजे लेनी तीन लेनी, दो लेनी, दसों दस लेनी, नह लेनी सरकार के पास अधिकार है, पार्लमेंट को अधिकार है, लेकिन जब मेरे सामने है, मैं ने कहाँ बहुत मुश्किल होगा, भारत सरकार चला रहे हैं, मैं ने कहां जी नहीं, यह मेरा प्रारम है, मुझे राज्यों को परवरोसा हैं, राज्ये भी अच्छा करेंगे, पैसे जा सरकार किया अब UPA के कालखंड में मनमौन सिंग जी जब थे और रिमोर सरकार चलती थी तब करना टका को डिवेलुशन का दस साल में 80,000 करोर रुपय मिले थे हमारी सरकार ने करीब करीब 3,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, यह अच्छली है तो बताते हैं, हमने बैटे तो बिटते हैं, एक हम उस समय करीब करीब करोरी पर अमिल्डcuss अज करीब करीब 30 करोरी नाक नाट अनलारीको मिला है, एक है यह आखरे बताते हैं, यह जूड फलाए जा रहा राजनिती स्वार्थ के लिए नफ़त का वातान पैदा किया जा रहा है कोई भी जिम और दुरुभांग यह है कि कॉंग्रेस पार्टी ऐसे लोगों के साथ बैठी है जो नेश्नल पार्टी है जो पांचे दसक तक देश चला चुकी है और ऐसी हरकते और ऐसी गंदी प्रभुतियों में हिस्सेदार बन गई है अभी जिस तरह बात की आपने संझाया की फेलाया जा रहा है वो इस्ट वेस्ट डिवाइट की आजकल बहुत ही ज़ादा बात होने लग गई आपने देखा है करनाटका में केंपी ने तो खड़े होके कुछ कहा जैसे की देश के बटवारे की बात होने लगती है आप इस तरह के बिलकुल अजीब सी और इन सब चीजों को कैसे देखते हैं अगर कोई इस प्रकार से प्रहुति करता है उसको उस राजनेतिक दलोने बड़ी गंबिरता से लेना चाहिए और कभी-कभी लगता है कि एक और एक आज बार बोल गया ये जो बीज है ना पता नहीं कब कौन सी ताका तेहा करके उसको खाथ-पानी डाल करके बटवुक्ष बना देंगे तो तक्तानिक स्वात के लिए ऐसी भाष्णा से बचना चाहिए ऐसे इरादों से बचना चाहिए और ये देश को बहुत बढ़ा होता है कोई भी सरकार रहे है ये भार्षा कभी भी लाब ने करेगी जै मैं जब गुजरात में था मेरे साथ बहुत से अन्याय होते थे जै के अंदर सरकार से हर प्रकार के अन्याय हुए थे लेकिन मेरा एक ही मंत्र रहता था और पब्लिक ली रहता था, भारत के विकास के लिए गुजरात का विकास, हम सब मिल करके इस देश को बहुत आगे बढ़ाना है, तो इसमें हमने कोई कॉम्प्रोमेश नहीं करना चीज़ है, और करनाटक में सूखा पड़ा है सर, ऐसे मामले अब सुप्रीम कोट तक जाने ल हमारे समय से नहीं, लंबे अर्शे से कुछ व्यवस्ताएं निर्धारित हो चुकी है, देकि कोई भी आपदा उसको लाइक नहीं लेना चाहिए, किसी भी इलाके में आपदा हो, कलेमिटी हो, उसको अत्यन सम्वेदन सिलता के साथ गंभीरता से लेना चाहिए, और ये नही सोचना चाहिए कि महाँ की सरकार है भुकतेगी, जी नहीं, आपदा आती है, कलेमिटी आती है, तो सरकार तो बाद में सबसे पहले नागरीक परेशान होता है, और हम सब का जिम्मेवार नागरीकों के परती हैं, और इसले ये राजनिती खेल का मैदानी ही नहीं होना नहीं ये अत्यन सम्वेदन सी है, दूसरा पददी क्या है, SDRF, 900 करोड रुपय का फन, ऐसी कलेमिटी के लिए, केंद्र सरकार का हिस्सा, समय पर उनको जाँ चुका है, ये कोई बकाया नहीं है, दूसरा, एक इंटर मिनिस्ट्रियल टीम, जब यसी विशिश कलेमिटी हाती है, चाहे बहुत बार आजाएं, या चाहे ड्राउट हो, या चाहे और बात हो, तो ये एक इंटर मिनिस्ट्रियल टीम होती है, जो भी सभी सरकारों के परमपरा है, ये कोई मेरी सरकार के परमपरा है, वो वह जाती है, फटेड एरिया में जाती है, वो उसका सर्वे करती है, द नव सो करोड के उपरान भी को जरूत है तो उसको दिया जाता है बारत सरकार ने इलेक्शन कमिशन को लिखा कि भाई ऐसे संकट के समय हम और अधिक मदद करना चाहते हैं इलेक्शन हमें कमिशन को परमिशन दे लिकिन राजनीतिक हत्यार के फायदा ले गए आजकल फैशन हो हो गई है सुप्रिम कोट में जाकर गाड़ने डालतों अब कर लोग गए थे कैसी उनको डांट पड़ी है जी कैसी बेज़ेती हो गई सुप्रिम कोट ने कैसा उनको लताट दिया अब यह पुलिटिकल मैले लेने के लिए कुछ भी कर लोगा थी है सत्य बताओं लोगों को और मैं मानता हूँ यह मिडिया का काम है कि हकीकतों को सच्चे अर्थ में लोगों के सामने रखना चाहिए ताकि देश का नुक्सान ना हो ना भारत सरकार के भलाई के लिए करना चाहिए ना राज्य सरकार के भलाई के लिए करना चाहिए लोगों की भलाई के लिए सच्च तराजू से तोल करके रखना चाहिए बहुत जादा आजकल बाते हो रही है कि जो नॉन बीजेपी रन स्टेट है उनके गवर्नर में और सरकारों में बहुत तना तनी चलती है आपका उसके बारे में क्या कहना है ये किस तरह क्यूं ऐसा हो रहा है आप मैं पहले गवर्नर के पहले एक बात बखाना था तो मैं जर इनको पूछा आजका था तो पांच्छे दे सकते जो सरकारे चलाने का जिनको अनुव है दुनिया के दुष्मन देश भी हो ना होस्टाइल कंट्री हो बिरोधी कंट्री हो दहां भी जो हमारे मिशन्स होते है उन मिशन के पूरी चिंता वो रिस्पेक्टिव कंट्री करती है उनकी सुरक्षा उनकी ववस्ता सब उनको कोई दिकत ना आई इसके लिए पूरी ववस्ता करती है दुष्मन देश के हाँ भी हमारे देश के एमबेसर्डर को या हमारी टीम को उतना ही सुरक्षा सम्मान द प्रिधान द्वारा निर्वित गवर्णर की पोस्ट हैं कि उसका मान, सम्मान, मर्यादा उन राजय सरकारों का धायित पो नहीं है ये कैसे चलेगा अब आप कर्पना कीजिए कि केरल के गवर्णर एरपोर्ट जा रहे हैं और लेप के साथी मिलकर उनको सामने हुर्दं कर दे ये क्या शोभा देता है क्या उनकी सरकार को मुझे तो कभी मैंने किसी अख़बार में कहीं कॉलम पड़ा मुझे हमारे गवर्णर साब तो बेचारे बहुत सहन करते हैं इसलिए बोलते नहीं है लेकिन आरिफ साब को जो उनके या बजेटरी पोविजिन का पैसा मिलना चा को ट्राविल करना का उनको है हेलिकोप्टर नहीं दिया विमान नहीं दिया पहले सिर्टाए का ररकम था लास्ट बंबेट कैंसल कर दिया यानि आप इस प्रकार से अब मुझे बताएगे गवनर का घर तमिलारु बें उनके राजभावन के बहार बंप उटे पैटल बंप का जा है क्या राजय सरकार यह शोभा दिता है क्या और सम्मेधान पदोपी सेंगे जो सैंक्टीटी होती है वो बनाए रखनी चाहिए मैं तो राज में रहा हूं जी मेरे उपर सारे कॉंग्रिस के गवर्मनर थे मुझे कभी प्राव्म मी आता था मैं उनका मान समान रखता और मेरा मान समान रखते थे और यह सानों से चलता है अब आज सहन ने कर पाते हैं अचा गलत होगा वो तो उसका समयधानिक पतपर है उसका दाइक करेगा अपना निजिमे बारी आप देक्ष्ट रिम्सापनर गोजसा कर दोन कर दोड़ता है कि उसके आधर पर आणीर सेवा नहीं करपा यह सहन नहीं है अब देख लिए पिछे दिनोऑ जब इसके और इसलिए आस्थिती यह है कि केरल में लेप की जमीन खिसक रही है और वहां की जंता को पता चल रहा है कि यह वहां के मतदाताओं के आठ में धूल जो की जा रही है LDF UDF इखटा हो Tamil Nadu में LDF UDF आमने सामने लड़ते हो केरल में अब ये श्यानेर Tamil Nadu में खबर देगा साथ है ये श्यानेर केरल में खबर देगा लड़ रहे हैं तो लोगों का विश्वाथ तूर जाता है 2011 विदानसभा चुनाव NDA को 6% वोट मिला था 2014 के बाद लोगसभा विदानसभा लोकल बोड़ी हर चुनाव में BJP को करीब करीब 15-15% वोट मिल रहा है बटलब हम लगातार प्रगदी कर रहे हैं लेकिन वही एक मापदन नहीं है हम जिस प्रकार से वहाँ के लोगों की सेवा करते हैं बरपूर सेवा करते हैं करते रहेंगे और मैं मानता हूँ कि गूड गवरननस और नेरेटिव मिसिन्फरमेशन इसके बीच में लड़ाई है इन्होंने अब हवा बना दी थी COVID में बहुत सफल पागी और सबसे ज़्यादा लोग महां बरे फेल गए तो आप मीडिया को कंट्रोल करके हवा फ्हला दोगे इससे नीचे की स्थित्या सुधरती नहीं है बीजेपी इस ट्राइंग तो रीच आउट तो दे क्रिस्टिन पार बाट के भारती जनसंग भारती जरता पार्टी अब देखी गोवा में कई दसकों से हमारी सरकार चल रही है लगातार सरकार चल रही है और वो किस्चिन कम्मिल्ट्री के मदद सही चल रही है उनके सहयोग सही चल रही है अज नौर्थ इसमें देखिए नौर्थ इसमें हमारी जितनी सरकारे हैं वो जादातर हमारे मुख्य मंतरी यह तो इसाई हैं मंतरी मंडर के अंदर इसाई सच से हैं यह तो इसाई समाज ही तो भहाँ है वोटर सबके ज़या उनके वोट से हमारी सरकारे वड़ रही है और इसलिए Christian समाज का हमारे सःयोग नहीं है ऐसा आरोप मैं Christian समाज पर नहीं लगा सकता हूं, हमारे परेत्न, और ज्यादा करने चाहिए हमको, हम कर रहे हैं, अब केरला में, बूच से लेकर राष्ट्रे स्तर तक हमारी लेडर्शिप में, क्रिश्चिन सहथी हैं, क्रिश्चिन लीडर्स, बीशप्स, शायद साल में पांच छे बार मेरे जलना जा गहिए हैं, और मेरे पांच आकर के वो उनी की सिकायच करते हैं, हमारे चर्चों के बीच में इतनी लडाइ करवा दी है, हमारी चर्च की प्राफर्टी को इतना शंकट में डाला हुआ है, आप हमारी मतर्ट थी जबो भारत सकारा से मतर्ट चाहते हैं, यह मुसिबत में और मैं इतनी मुसीबत में वहाँ चर्जी रहा है उनकी मुसीबते में देख रहा हूँ हम उसकी चिंता करने अब जैसे फिशर मैं हैं मैंने अलग अलग फिशरी रिपर्टमेंट में बटाया है ताकि हमारे कोश्टेज एलिया के लोगों की मदद हो सके अभी उसका स्वांगत करते हैं लोग और मेरा मेरी कोशिश है कि इस प्रकार के प्रायत्तों से उनकी आर्थिक स्थिती अच्छी बने उनको मौरन टेक्नोलोजी का फाइदा मिले और ब्लू एकॉनोमी का जो मेरा क्षेत्र है उसमें भी उस समाज के काफी लोगों को फाइदा होने की संबावना है अचा क्रिस्टन समझाए का स्वास्त और स्विक्षाक्षेत्रों से ग्यारा जुड़ाव रहा है अचा मैं वेटिकन गया तो हुली पोप को मिलने गया था बरी लंबी चर्चा हुई जी और उनको मेरी सरकार के कामों की काफी जानकरिया थी काफी विश्वाँ पर का और बहुत से मुद्धों में हम बाड पर थे और मैंने तो हुझे कहां का भारत आईए मैंने निमतर दिया उनको वो सक्ता है साथ अगली साल वो अपना कारकम बनाई लए पर आईए यह क्यों पर आईए इसी चीजों में टांग अड़ानी चाहिए मेरा सिद्धात है जहां तक कॉंग्रेस और कॉम्मिनिस्ट का सवाल है मैं कहता हूँ यह एक ही सिख्य के दो पहलू है यह कोई अलग है यह नहीं ब्रश्चार चार में डुबी पिनराई सरकार को हमने हमेशा बेनकाम किया है मेरे युनिटने किया है हमने भी किया है क्योंकि अब देखे 15 एर टूल का भाशन CMRL के साथ सौधे का मुद्दा उठाया हमने डिटेल में उठाया गोल्ड स्मगलिंग मामले में CM आफिस के और हमने बल्कुल इशारा किया साथ साथ बता दिया Communist Party दो बुराईयों के उस पर कभी पहचान नहीं थी न परिवारवाद का आरोप होता था Communist Party पे न प्रस्टाचार का आरोप होता था आज इन दोनों में केरल Communist Party औरों को भी उनने पीछे छोड़ दिया है यानि बिहार के कुछ राज लेता है उससे भी बुरा हाल परिवारवाद का केरल के Communist Party में देता है उससे भी बुरा हाल देता है अब देखिए CPM ने कोपरेटिव बैंक को लूटा है उसको बेनकाब करने का काम हमने ही किया है और आने वाले दिनों में भी लोगों को न्याई देलाने के लिए हम बड़पूर के आगे और कॉंग्रेश के रला में बोले की इन्हें जेल डालो और अगर में जेल डालोगा तो दिल्ली आकर के बयान करेंगे पिदेखिये राजनेतर को प्रते विंडिक्तिव है अब ये दो प्रकारणी बाते करने वाले लोगों को देश कभी स्विकार ने कर सकता है जे पहली बात है सुवाल है उसका नाम पी-म nucleus, आवासयोजना नाम का सवाल है उसका एक लोगो होता है ताकि इसका आइडइंटिटी हो बजेट जो भारत सरकार का बनता है वो बजेट सम्सक पारिद करती है योजना श्कीम उनके नाम पर पारिद करती है अगर आप वहाँ नाम बदल देंगे तो यहाँ मेरे पास audit report निकलेगा कि केरल में तो PM आवास है ही नहीं आपके पैसे कैसे दे दिये तो मैं CAG को क्या report दूँगा बजो बताईए मेरी जिम्मवारी है कि बेख सरकार मुझे पार्लामेंट ने जो पैसा खर्च करने का हक दिया है वो मैं भही खर्च करूँगा क्योंकि CAG audit करेगा तो हम स्कीम में कोई हमारे नाम के लिए नहीं कह रहे जिस नाम से स्कीम बनती है और यहाँ किसी प्यक्ति का नाम नहीं है PM तो कोई भी PM जैसे प्रदान मुंतर गाम स्रड़गी ओजना जब अटल जी की सरकारती तब बनी उसके बाद मन मोन सिंग जी की सरकार आई तो भी प्रदान मुंतर गाम स्रड़गी ओजना रही कोई जरूत नहीं थी बतलने तो यह PM कोई व्यक्ति नहीं है एक व्यवस्था है उसको भी अगर वो भी रोद करेंगे तो इसका मडलब आपका नफरत का और निराशा का तत्पक इतना दूर है अच्छा स्टीकर लगा देने से क्या फाइदा है क्यों तनाव प्यदा करते है राज्य सरकारों को पास 42% devolution मिला हुआ है वो अपनी योजना है चला है इंकोन मना करता है और इसलिए हमारे cooperative federalism दोनों की जिम्मेबारी होती है अब केरल को लगता है कि इन जिम्मेबारी को नहीं जिभाएंगे अब केरल को लगता है अब को जी बताइए हमने आयश्मान आरो के मंदीर ये योजना बनाईए बजेट से हमको उस काम के लिए पैसा मिलाव हुआ है अब केरल ने कहती हम मंदीर नहीं लिखेंगे मंदीर का मतलब पुजागर नहीं है जी हम मेरे हाँ बड़गा में जाईए हाई को वाँ को जो है अउसको नयाय मंदीर कहते है हमारा ये पहले जो बच्चे स्थिम्ए प्रिप्राइमरी तो बाल मंदीर बोलते थैं अब बाल मंदीर को वर्शिप कर अथथान थोड़ा है दो ये आरो के मंदीर कहा तो सापान वारे थैमारे तर्मेनान दिए वो गाद हम नहीं करेंगे अब ये तरीका जो है वो नफरत का मतावरण है वो उचित नहीं है यो इस विए देश का दुर्भागे रहा के पिछली सरकारों ने हमारे वेस्ट एशिया के साथ जो सम्मंदों को मजबूत करना चाहिए उसकी दिशा में कभी ध्यान नहीं दिया हम दो ही काम करते थे एक ओईल इंपोर्ट करते थे और सस्ते मैंपावर को मद्दूरी के लिए एक्सपोर्ट करते थे अब ये कोई समधरी का काम नहीं था आज हमारा रस्ता बहुत ही मजबूत है और सेलर बायर से जूड निकल करके एक कॉम्प्रिहंसिव डपनेमेंट की और जा रहा है अब हमारा विये के साथ हमारा ट्रेड अग्रिमेंट हुआ है अने मल्टी डाइमिनिशनल एक्टिविटी यह हम आज कर रहे हैं आज टेक्नोलोजी और सर्विसिज भी हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं देख आप है एजुकेशन सब्सक्राइब हमारी युवर्सिटी बहां काम करने लगी है अग्रिकल्चर प्रोड़क के लिए हमारा समझता हुआ है फूर प्रोसेजिंग में लोग को यह इन्वेस्मेंट करने के लिए तेहार हुए 2015 में मैंने विये ही का दोरा किया था है लेकिन मेरे देश का प्रधान मंतरी तीस साल तक वहां नहीं गया था तीस साल तक मेरे देश का प्रधान मंतरी अगर उस देश में नहीं जाता है तो मेरे वहां जो भारती भाई बहन काम कर रहे हैं उनकी क्या हिजद रहेगी उनको क्या सम्मान मिलेगा, उंको क्या हक्त मिलेगा तो मेरे दिल में एक दर्ब था कि जहां मेरे केरल के भाई इतनी साधी संख्या में काम कर रहे हैं मैं उनकी ख़बर पूछने के लिए जाओंगा और मैं गया और पिछले दस साल में मैं तेरा बार मिललिस गया हूँ क्योंकि मैं मानता हूँ कि इससे में हमारे लोगों को अब जैसे कोवीड के समय वहां से लोग भाग रहे थे ये सभी देशों के लोगों ने मुझे मैसेज किया कि मोदी जी ये हमारे ही भाई है आप चिंता मत कीचे कोवीड में हम उनकी कैर करें गये और इन सभी देशों ने जैसे हम उमारे देश में कोवीड के लोगों के कैर करते थे वैसी कैर की तो समंदों के इलाब मेरे देश के नागरीकों को मिलना चाहिए और मैं दे रहा हूँ अब देखिए अमन में बहुत भारी बंबारी चल रही थी बहुत बड़ी मात्रा में हमारे लोग ते मुझे पाज जार लोगों के इवक्यूट करना था ये सम्मंद थे ना तो मैं बंबारी को रुकवाने में सफाल हुआ और उस समय में उनको लेकर के बापिस आया 2023 में सुडान में भारती नागरी दो और वो तो वहां आंतरी कुछ से दो फोर्स लिड़ रहे थे उनको हम निकाल करके साओधी जैलों में हमारे जादा तर के लोग थे करीब आट सो पचास लोग तो हमारे समंधों की थाकत होती है मैं मानता हूँ की हमें अब देखे हाज यात्रा मैंने साओधी क्राउन प्रिंस हुष समय थे आये थे तो मैंने उनसे कहा मैंने का भी हमारे जन संक्या बहुत है हमारे मुसलिम भाई भेन को हाज के लिए ये कोटा बढ़ाई मेरी रिक्वेस्ट पर उनने कोटा बढ़ा दिया ये ही मैं वहाँ के भारती इनसा मुदाय की मंदिर बनाने की इच्छा थी मैंने ये ही को रिक्वेस्ट की कि हमारे लोग मंदिर बनाना चाहते है सब जमीन चाहिए इजाज़त चाहिए उन्होंने इजाज़त भी, जंबीन भी दी, और कंस्ट्रक्शन में जो भी मदद कर सकते हैं, सुविधा की, वो की, और भव्य मंदिर आज विए इमें बन गया, लाखों लोग वहां दर से यातरा करने जाते हैं, अभी मुझे, फर्वी में मैं वहां उसका, उसका गाटन के भाए कने खाई दिया काम दनाते हैं, मैं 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 मानता हूं कि वहां चाहे कई देसे जन्हों मेरे संब़न किया है, अब लुझे यह 사 अधि पाबल्श मेह मेरे समन्त लाई भाारिप है, और उसके कान आज खाले आज अमार इतना समंध बना है, और उसका लाब सब्से ज़ा मेरे केरल के भाई-बेन को मिल रहा है संब्द दिकाए देते हैं कोई आपको भाई बोलता है कोई आपको फामिली मेंबर बोलता है ऐसे मिशंस कितने मुश्किल होते हैं थी उदिजी क्योंकि मैरा रुची क्राइम रिपोर्टिंग में है External, Internal, Defence में होता है देखते हैं सब युकरेन से बच्चे आ रहे तो बात करते थे कैसे आये वो बोलते हैं बस तिरंगा दिखाए और छोड़ दिये हमें मिशन बहुत मुश्किल मिशन्स होते हैं देखें आज भारत की एक क्रेडिबिलिटी है दुनिया भारत को विश्व बंधु के तौर पर एने फिल कर रही है शिर्फ शब्दों नहीं भाव से फिल कर रही है और किसी भी संकट के सब है भारत हमेशा फॉस्स रिस्पॉंडर रहा है अब मैंने अभी काधिरी ओपरेशन चड़ाय था करनाटका के सब से लोग महां थे सुडान से मुझे लाना था उनको हक्की पिक्की बलते है उन सब को हम लेकर के आए जी और वो तो वेचारे ऐसा काम करते थे महनत का कि उनके लिए तो अगर रोजी-्रोटी बंध हो जाए तो क्या खाना वो भी मुश्कर था लगे हम लेकर क्या है और इसलिए विदेश निती का जो परस्पेक्टिव है वो ने पुरी करा बदल दिया है हमने हमारे निती में हमारे दायस्पुरा को भी उतरही महत्वत दिया है जितने की हमारे डायस्पुरा की ताकत है उसको हमने जोडना चाहिए डायस्पुरा में कोई भी संकट हो हम कहते हैं भी पास्पॉर्ट का रंग कोई भी होगा मेरे लिए वो हिंदुस्तान की है बलड जो है वो हिंदुस्तानी है अगर हिंदुतानी ब्लड है तो मैं उसके लिए करूँगा पैले डाइस्परण का या रेस्को आने फॉरेंड पलिची के हिसा ही नहीं था जी लोग अपना नसीब अपना जाने वो अपना पुछ करके थोड़े कहे थे यह भावता पुरानी सरकार होगा तो मैं गता हूँ न कि लेक बार तिरंगा लेके चल पड़े ना बारतमा तक जय बोले तो कोई पुस्तानी किस देश का नागरिग है उसको दाने जाने ज़े ताइस्टानी मैं यामन संकट हो साओधी किंग से बाद की और हजारों लोको को बापित लाने का काम अबने का अबने का अबने का कि अगर जाए थे उन्होंने इखठे करके उनको पैसा दिया तो यह अब देगे आपको मालूम हो और कि लोगों को मालूम होगा फाधर टॉम की कथा पता होगा फाधर टॉम लंबे अर्ष तक आतंगवादियों के कभजा आशईसिक के कभजे में थे हमने लगा अधार डि एक बंगाल की बेटी अफगानिस्तान में काम करते थी इसायों के लिए जुड़ जिसुजागर के उसका अपरोन हो गया था अब एक बेटी का अपरोन हो तो तो थार को चिंता रहती है हमारे लिए भी चिंता थी पता निए इसके ताथ क्या होगा महिनों तक वातंगबादियों के कब्जु पर रही हमने हर प्रकार के हमारे समन्दों का उप्योग किया हम उसको स्वरक्षित घर लेकर के आ गए यह फादर प्रेम थे उस फादर प्रेम को भी उसी प्रकार को तो लंब अरसे तक रहे थे और जब फादर प्रेम मुझे मिलने, मैंने उनके गर फोल किया, कि उनकी बहन दुछाया, मैंने का, आपके भाई, अज दिली पहुंच जाएंगे, तो मानने को तयार नहीं थी, क्योंकि तब तक हमने सिक्रेट रखा था, तो माननने को तयार नहीं थी, कि अब तो हम तो कि दुनिया में है, उनके उनकी लिए लगना चाहिए कि देश मेरे साथ खड़ा है, यह बहुत जलूरी होता है, जी, हम सोचते थे विदेश नीती से आम आदमी का कुछ लेना देना नहीं है, सोच ऐसा रहे तो हम से क्या लेना देना है, अब समझ में आ रहा है कि, हाँ, हम मौ कुछ समझ आ रहा है, जी, हम जसे किसी देश के साथ करार करते हैं, अब जशेटेलिय के साथ एग्रिमेंट किया, तो पहले तो ऐसा लगा, अब ऐसा है उसा है, जा करना है कि हमारा इसा हमारा बार जब rapid भी जा के आस्लियामें काम करना है, हमारा कूख भी जा के काम करन बहुत बड़ा मुद्दा है for the middle class और आपने बहुत कुछ किया है are you satisfied with where we have reached? ऐसा है जिस दिन मोदी satisfied हो जाने है तब लिख लेना कि आपको उसको स्रद्धान लिदेनी है वो जिन्दा नहीं है मैं जीवन के आखरी था कर असंतोस को पालता रहता हूँ बेरे भीतर पर कभी संतोस आने नहीं देता हूँ को मभव असंतोस पालता हूँ ताकि मुझे नाया करने की प्रेणा मिले तो मझे कभी संतोस की बात कहणा इवत को मुझे बहुत कुछ कुछ कर रहा है देखिये जहां तक हेल्थ का सवाल है गरीब परिवारों तक क्वालिटी हेल्थ केर की पहुँच इंबरेली बहुत महत्वा पूड़ा है भारत में दुनिया की सबसे बड़ी स्वात बिमा योधना आईश्मान भारत योधना हम करें साट करोड से अधिक लोगों को बेश ट्रिट्मेंट अच्छ से अच्छी होस्पिसल में और मान दीजे केरल का वक्ती एंदाबाद गया वहाँ बिबार हो गया तो सरब उसको मोदी का कार दिखाना है उसको वहाँ ट्रिट्मेंट मिल जाएगी उसके रिस्तेदार आए पैसे लेकर का आए अच्छी होगाँ पैसा नहीं है और आउट अपकेट पहले अमार्या बहुत खर्च होता था सामन्य नागरी का 2014-15 में एभरेज 62% खर्च आउट अपकेट हरेको अपने जेव से हल्थ के लिए खर्च कहना बड़ता था 62% आज वो कम होते होते 47% हो गया है बटले भी बहुस्ता है विक्सित हो यह सुईदा भी है 2014-15 में हेल्स सेक्टर पर केपिटार भारत सरकार का जो बजेट खर्च होता था वो 1100 रुपिस होता था आज हेल्स सेक्टर का पर केपिटा खर्च करीब करीब दो गुना हमने कर दिया है आईश्मान भारत से लाभारतियों के सबा लाग करोड रुपे बचे हैं देश के नागरिकों के क्योंकि सरकार ने खर्चा किया इससे ज्यादा कभी कभी परिवार में बुजूरु लोग है ने बताते नहीं कि मैं बिमार हुँ उनको लगता है बेटे पर बोज हो जाएगा है कर्ज हो जाएगा अब वो निष्टिंध हो करके ट्रिप्मेंट करा रहा है और सवा लाग करोड कर बच्छा है 11,000 से ज्यादा जनव सदी के अदर में ने कहा 80% डिस्काउंट से दवाई देते हैं और वो जनव सदी के अंदर में 25,000 तक लिए जाने वारा हूँ सब्तर वर्षे उपर के लोगों के लिए पहने इस बार गोश्णा पत्र में काया है किसी भी आर्थिक बैक्राउंड का हो कोई भी सामाजिक बहिंदुस्तान का कोई भी नागरिक जो सत्तर साल से उपर है उसको अब आईश्मान कार्ड मिलेगा उसकी हेल्थ की पूरी जिम्मेवारी इलाद की जिम्मेवारी बारत सकार लेगी इसका मठलब हुआ उसको तो लाव हुआ हि लेकिन उसके परिवार को बहुत बड़ा लाव होता है कि चलो पिता जी दादा जी मा माता ता वो खर्चा होता था वो बच्चों के लिए खर्च करूंगा यह बहुत-बड़ा बोज मैंने कम कर दिया है दस वार्स हम है अब हमन्हीं रिप्राइश्स का हो एंफ्राइश्य को मेडिकल कॉलेज मैं जभर्ट अबरोद्रेज बादर्योड थे पंटीफोर्टीन मैं थ्रीहंड़ड़ एक सेवन मेडिकल कॉलेज इते हमारे देश में आज बढ़कर के 706 हो गई है इतने कम समय मैं थ्वेंटीफोर्ट थे मैं थे सित्स करीब करीब 51,000 थे अब वो एक लाग से जादा हो गई है बर्लब ज्यादाटर मिलेंगे ज्यादा सेवा होगी और रॉट्रोग की संख्या बढ़ेगी यहां को तक ट्रीक्मेंट की बश्ता होगी पीजी सित्स की बढ़कर दूग ज्यादा हो गई हाई हा आगे जल करके अच्छे मेडिकल कोलेज के लिए प्रफेसर की मिलेंगे। याने, इंफर सेक्टर की बात हो, एमन इसरस की बात हो, पॉलिशी की बात हो, बजेट की बात हो, एजुकुशन की बात हो, हेल सेक्टर को हमने एक अगे बढ़ाया है जी। के लाइस हुज तूर्सम पोटेंशल, वाट अफर्स विल बी तेकन तूर्सम पोटेंशल आपने बहुत अच्छा सवाल कुछा, तेकि मैं मानता हूँ कि आने वाले दिनों में, भारत के ग्रोथ में बहुत बड़ा कॉंटूबिशन पूरियम का होने वाला है, ।ूर्यम इंडुस्टरी बहुत फलने, क्योंकि बजह रएड जी ट्वेंटी मैं अनुवाफव किया, मेरी कोशिश थी कि जी ट्वेंटी के द्वारण मेरे राज्यों को दुनिया जामने अइक्स्पोजर मिले, दुनिया मेरे राज्यों की ताकत दिखें, और इसलिए हमने G20 की 200 के करीब मीटिंग है हिंदुस्तान के अलग-अलग स्थानों पर की तो दुनिया के लोकों के लगा यार हिंदुस्तानिया ने दिली नहीं हिंदुस्तानिया ने आगरा नहीं हिंदुस्तानिया ने बहुत कुछ है तो मैंने ग्राउन बनाने के जिसामें एक के बार देख, मैं आज हिंदु दुनिया के कोई भी देश के नेता आते हैं, तो मैं उस्टेट में लेके जाता हूँ, ताकि आपने देखा वोकर मैं अफरीका में एक बेटी की आख की ट्रिट्मेंट केरल में करवाई थी, एक के ब्राह्म बने एम्बसार में करता है तब, आप देखे, क्या नहीं है, क्या बाइल लाइफ है, क्या बढ़िया समंतर है, कितने बढ़िया पाड़ी लागे हैं, लेकिन उसका हमने सही इस्तमाने किया, तेखे, अड़एंचर स्पोर्ट्स हो, याने मैं मानता हूँ, हार याने स्पिरिचल तूरिजब, आप देखे, गुरुवायूर, पद्मना स्वामी मंदीर, स्भरिमालाय मंदीर, क्या नहीं है, उसी प्रकारते, भारत का सबसे पुराना चर्श के रलमे है, या तूरिजब का है, उसी चेरामन जुमा मजजीद, भारत मैं बनने वाली वाली मजजीद है जी, तो याने, अब हमारियां मार्शलाठ, कानाराई पटो, दुनिया में क्यों नहीं जाए, कतकली, मोहिने टम, क्या नहीं है जी, मैं समझता हूं, तूरिजम, मैं भी वैलनेस तूरिजम, शाइज के रल से बढ़ कर को कोई जगा नहीं है, आज योग और अकर्षन बना है, आधि रवेज ही हील्ज सेंटर हमारा के रल बन सकता है, यानि केरल एक प्रकार से दुनिया के लिए आकर्षन का नहीं हो सकता है, एक उनको कमपलशन हो जाए कंकि जिनके एक वार तो केरल जाना चाहिए, यहाँ तक हम उसको अगे बढ़ाना चाहते है, बड़ी कोशिस है बड़े और युवाव के साथ आपके लगा बोदी जी अब जो आठरा साल का बच्छा है वो जब आप सत्ता में थे आठ साल का था और उसके अलग-अलग प्रिफरेंस बन चुके हैं आप भी content creator के साथ एक के प्रोग्राम किया बहुत प्राइज आप सेंस अफ प्रसेंस बहुत बड़ी अथा आपका और हाली में गेमर्स के साथ भी आपने एक एक कन्वेंशनल लिए किया I mean why do you think it is important आपको मान के चलना पड़ेगा अगर मैं नॉर्मली मेरा जो एज ग्रूप के व्यक्ती है और जिस यूग से वो निकल कर गया है वह कुछ था नहीं अगर मुझे सरकार चलानी है तो मुझे इसका प्राइमरी नॉने तो होना चाहिए फर्स्टन एक्स्पिरेंस होना मुझे रूटीन में किसे ने पूछा होता गेमिंग तो मैं बच्चों को जो रहा है नहीं टाइम खराब मत करो मैं उसमें डिटेल में जाने लगा इस्टडी करने लगा तो मुझे लगा गे पर्सेप्शन थीक नहीं है हमें इसको रिस्ट्रिक्शन देने के बजाए हमने उसको चैनलाइज करना चाहिए पॉपर वे में डायवर्ट करना चाहिए दूसरा गेमिंग के दुनिया में आज हिंदुस्तान के लोग सब से ज़ादा है लेकिन गेमिंग का मार्केट बाहर के लोग कपजे में हैं मेड इन इंडिया गेमिंग क्यों नहो भारत के पास इतन उनको एक प्रोजेक्ट देते हैं बच्चों को तब यह तुम्हारा एसाइनमेंट है एक हपते में करके लाओ तो बच्चा वीचार स्टड़ी करता है गेमिंग में ऐसा एसाइनमेंट दे सकते हैं और वो अच्छे रिजलतार सकता है अब आपके करना टका में ही गेमिंग पालों ने एक नदी के गंदकी को लेकर के एक गेम बनाई थे और उसकी सफाई का तो मुझे वो अच्छा लगा था तो मैं समयता हुआ उसके कान लोग जूडे ओनलाइन जूडे कि हाव एक नदी गंदी हुए तो उसको साप ऐसे किया जाए एक के बाद एक स्टैप करते गए अब हो सकता है वो उनके समस्कार बन जाए और उन्हादी साप भी करें तो बहुत सारी अच्छी एन्हे अच्छी हैबीट्स के लिए अच्छी सोच के लिए हमें एक एहड आप दा कर्व सोचने की जरूत होती है और मैं खुद उनको मिला उसके साथ मैंने समय बिताया मैं जाद और मैंने उनको खाद मैं एक स्टूडन की तारा संभ़ना चाहतो भी बचाईगे मजे और मुझे इसमें कोई संकोच नहीं होता है और मैं देखता हूँ इसका प्रोटेंचल है अब मैं आने वाले दिनों उस पर सोचूंगा दुसरा मेरा अपना स्वाइम का मत है कि मैं इक कर से बंदी हुई सोच वाले इंसान नहीं इंसंट नहीं हूँ मैं नहीं चीज ख़ना और प्रयूक करना यह मेरे फिद ह्रत है अब पेंटी ट्वैल थे पैली एर मैंग पली प्टलीstr लख मैंने प्लिट ליất कल नहीं है मैं परस वर्दनल जिसे पन जुगल है कि तो गूगल हंगाओ का उस समय तो कोई पता ही नहीं था पिर मैंने एक 3D holograms किया था तो देखा था 3D holograms, दुनिया के लोग मैं जब भी उसके बाद जाता है मुझे इस दुनिया का कोई राजनेता है यसा नहीं होगा जिसने मुझे पूछा नहीं किया क्या करते कैसे हो और बुले यह जो जो नाजगान वाली होते हैं उसमे तो कर लेते हैं यह कैसे करते हैं जब मैंन को बता तो मैं यही का उप्योग कर रहा हूं इन दिनों और मेरा एप भी यही का यूच अपनी तरह का बेहत खास एप है इवन आपको मेरी फोटो आपके साथ कभी निकली होगी आप नमो एप पर जाकर करके यही टूल का मेरा उप्योग करोंगे और अपनी खुद की फोटो लग कारते देखी जी एक कंटेंट क्रियेटर था है वो भी देश की बदड़ असेट हो और गलोगली हो इंपेक्ट कर सकते है और तो मुझे उनके सामरत को जानना चाहिए फर्स्ट है जानना चाहिए अचाहिए एक बदड़ बड़ बड़ इकना भी है और मैं चाहता हूँ दे पर ले जाकर के तया करना परता है देश में वी आईपी कल्चर की तो बहुत लेगिसी है और आयव नोटिस्ट उसके बारे में काफी बात होती है कैसे उसको खतम किया जाए आपका क्या कहना उसके बारे में यह बहुत ही चिंता जनक और दुरभा के पूरबात है क्योंकि कर दोल्यकर की बहुत है ल सबिस्ट सोब्द सर्ड़ करना की संड़ कानू ऌभे जितने मेरी समझे है ऑ कॉनोलिय काल यहिव in यह एक परकार जोड़ गया अंगूलिय करणकर कानू अनका नेल जन्ता के अंतानू उनका रहन जानके लेक बाक्यों नंकी जगा यहिए गार न लेकिन नहीं कहया है, हमारे नेतोन उसको जारी रखा है, अब मैं जब आया तो मैंने पहला काम किया, नो लाल बत्ती, मैंने केमिने नी ने किया है, कोई लाल बत्ती रेड लाइट नहीं होगी, गाडियों पर चलते हैं और शाहरन बजाता है, जुम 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 करके, क्या मैं गुजरात में था, मेरे सभी मिनिस्टर को नियम था, कि कोई सारे नहीं पर जागे, बहुत बड़ा ट्राफिक और जरूत पढ़ गई तो थोड़ा हलका से करके बंद करो पई, ये कौन हम बड़े बात्सा हैं, कि हम सारेन बजा के चलेंगे, देखिए, मैं मानता हूँ अब VIP नहीं, मेरे लिए तो EPI है, और जो मैं EPI कहता हूँ, तो every person is important, और यही हो रहा है, लाल बती से लेकर हर एक्शन में VIP जहम को खत्म करने का मेरा प्रयाफ रहा है, कुछ चीजे जरूर पढ़ती है, वो तो मैं समझ तरकता हूँ गई, एगदम से ये चाहोगे कि देश कि राजपती जी ऐसे फूट पाथ पर पैदल चाले जा रहा है, ऐसाथ मैं नहीं चाहूँगा, ये कोई तरीका ठीक नहीं है, लेकिन हमारा कोच अब देशे व्यक्शिया से भुआ, जिवन मरन का सवाल था, COVID का, मैं भी व्यक्शन ले सकना था, लेकिन मैंने ताई किया कि मेरा जो नियमों में नंबर लगेगा उसी दिन में जाओंगा, और मैंने तब तक वेक्शन नहीं लिया था, इतना ही नहीं साब, मेरी माताजी सो साल की हुई, मेरी माताजी का सुरवास सरकारी हस्पताल में हुआ, उस ते लाखरी जीवन में, कभी इसको अत्रता जाना नह कि जो सरकारी स्वजानगू होता है, पबलिक का भही किया, तो भी इप कल्चर की खिलाब मैं अपने वहारजी जीतना कर सकता हूं, मैं करता हूं, और मैं मानता हूं, अब जैसे री पबलिक डे परेड, वार इन्वाइटी कौन होता है, मैंने जिनों नहीं संटल इस्टा ब कि पहली पचांच सेट मेरे गयश का लिए चही है, तो कहते कि, पचांच सेट साप, तो उँस जरह एय रहता है कि, पचांच सेट, मैं पचांच सेट मांगता हूं और भी मैं कर रहूं, ऊस उनिवर्सटी के नदिग में से युगी जॉपडी होती है, वहां जो स्कूल होती है उन बच्चों को मैं बढ़ाता हूं सीञ इच बिलिविंग उस ही समय उसके मन में होता है मैं भी कैसे बापा पानके जाओंगा मैंसी भी ऐसा कॉरता पानके जाओंगा मैं भी ऐसा सदी बेखे बूंगा यह मैं संस्कार काड़ता हूं तो मेरे लिए आप देखे पहले स्कूल में प्रभेश के लिए MP का कोटा रहता था मैंने खत्म कर दी जा इवन हज यात्ना के लिए कोटा रहता था मैंने वो भी कतम कर दिया हमारी Parliament की कैंटेन सब अग्मार वाले दुनिया भर की चीज़े लेखते दे मैंने सब केंटेन की सबसेड़ी खतम कर दिया MP पूरा पैसल देता है तो देखिए हमने पद्मस्री देखिए स्टड़ी हो रहाज के पद्मस्री की तारीफ हो रही है क्यों? ऐसे ऐसे लोगों को मैं खोचता हूं जी ये पीपर्स पद्मा बनना चाहिए वरना पहले जांदा तर पर्दम दिल्ली में जाते हैं वोई जो नेताओं का परिचे रहता था उनी को जाता था सब बदल दिया हम जै तो ये बहुत बड़ा रिफॉर्म है ये जी को एंप्लिफाय करता हूं दुनिया के सामने बताता हूं मेरा देश उसकी ताकत कि मोदी जी चुनाओ टाहिम में इतना समय निकालके हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं इश्यान एक बहुता भारी हूं और केरल का चुनाओ महतोपुन है उस प्रकाया उस समय केरल की महतोपुन चैनल से बात हो कनड़ा की बहुत बहुत अख़वार आप सब यहां आए मैंने अपनी बाते बताने का प्रयास किया है लेकिन मैं मद्दाताओं से प्रास्णा क करूंगा कि यह चुनाओ को सामानने नले इस बहुत ही महतोपुन चुनाओ है गर्मी बहुत हैं फिर भी मतदान अवश्य करें मैं सभी राजनितिक दल के कारकरताओं को कहूंगा इन चुनाओं के दुनों में ने जखा पत्रकारों के सबसे ज्यादा दूर्दूप होती है सबसे ज्यादा फिल्ड में दोरते हैं उन पत्रकारों को भी पुलिटिकल वर्कर्स को भी मैं जुरूर कहूंगा कि बहुत पानी पीजिए इस धूप में इतना काम करते हैं अपने आपको समाल जिए थान्यवाद पर फिर से झाल